जल्द ही खुरसी पार छेत्र के लोगों को एक बड़ी सौगात मिलने वाली है 75 लाख रुपय की लागत से बापु नगर वाड 29 में ऐसा उद्यान का निर्माड किया जा रहा है जहां बच्चों के खेल वा जूले से लेकर युवाओं के व्यायाम के लिए जिम तथा बुजूर्गों के लिए योग करने की सुविधा होगी विधायकवा महापर्देवेंद्र यादों की पहल पर खुरसीपार छेत्र जोन चार के वाड क्रमांक 29 बापु नगर में ऐसा एक सुसजित सुविधायुक्त उद्यान का निर्माड किया जा रहा है जो खुरसीपार छेत्र के लिए भिलाई निगम का पहला उद्यान होगा खुरसीपार छेत्र की जनता की मांग के अनुरूप महापर्देवेंद्र यादों ने पहल की और 75 लाख रोपे की लागत से बापु नगर में उद्यान का निर्माड किया जा रहा है लंबे समय से विकास कारे के लिए अधूरे रहे खुरसीपार इलाके के वाडों में तेजी से विकास कारे हो रहा है और जनता की मांग के अनुसार विकास कारे किया जा रहा है बापु नगर उद्यान में चारो और हरियाली और सुन्दर वातावरण हैं लोग परिवार सहीत यहां समय बिता सकते हैं उद्यान के निर्माड को लेकर निगम के जन संपर कधिकारी पी सी सारवा ने संपूर्ण जानकारियां दी जो वाकी में उन छेत्रों के लोगों को सहलत देगी और पहले जो है खुर्षी पार छेत्र में बहुत अच्छे नहीं थे और इसके गाडन बन जाने से उस छेत्र के जो निवासी हैं उनको दूसरे छेत्रों में जाकर मनुरण के लिए जानने पड़ेगा वहां पर रेश्ट कर सकते हैं और वहां पर बच्चों के लिए जीम योग और तमाम ऐसे चीज़ें हैं प्लेइंग लगें वहां पर जो उनको मनुरम दिश्य देगा और उनको जो है सांती प्रताय करेगा वाकी मों जो गाडन है उसके वगल में तलाब भी है तो ऐसा प्राप्रितिक दिश्य वराने का कोशिश किया गया है कि जो है मनुरम लगे और लोगों को लुभावन लगे उसके साथ ही लोगों को बहुत ज्यादा सांती उद्यान में प्रताय हो और कुर्शी पार छेत्र में चुकि बहुत ज्यादा गाडन नहीं थे और ये गाडन होने से छेत्रवास्यों को उद्ध्यान निर्मार कारे लगभग पूर्ण हो चुका है इस गार्डन के निर्मार से बापु नगर सहीत पूरे जोन चार छेतर के लोगों में काफी हर्ष का माहौल है जिसका जल्द ही शेस कारे पूरा होने पर लोकार पढ़ कर जनता को सौब दिया जाएगा ग्रेंड नियूस के लिए भिलाई से सुनिल चौहान की रिपोर्ट ग्रेंड नियूस बुलेटिन में फिल हाल इतना ही मुझे दी जाएज़त नमस्कार